नमस्कार कैपिटल टीवी देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ सुनाली विदान सबाचुनाप के लिए प्रचार कर रहे मोदी जब काशी गए थे तो वादा किया था कि जीत के बाद मागंगा का अशरवाद लेने के लिए दोबारा फिर आएंगे और हुआ भी ऐसा ही बीजेपी ने विदान सबा में प्रचन जीत हासल की और मोदी काशीवासियों के लिए रिटर्न गिफ्ट लेकर पहुँच गए काशी साथ जुलाई को दिन काशीवासी चाहा कर भी नहीं भूल सकते क्योंकि पीएम ने गिफ्ट ही ऐसा दिया है इस रिपोर्ट में देखिये वारन से पहुँचे पीएम ने अपने पांच घंटे के कारिक्रम के दोरान तीन कारिक्रम में शिरकत की सबसे पहले एल्टी कॉलेज में पुर्वांचल के सबसे बड़े अक्षे पात्र मिद्डे मील किचन का उधगाटन किया इसके बाद अखिल भारतिय शिक्षा समागम कारिक्रम का उधगाटन किया फिर सिग्रा स्टेडियम में 1774 करोड की 43 परियोजनाओं का लोकापन और शिलन्यास किया पेम मोदी ने डॉक्टर संपूनान स्पोर्च स्टेडियम सिग्रा में भोचपूरी से भाशन के शुरुआत की पेम ने कहा हर हर महादे काशी में कहल जला कि यहाँ 7 बार 9 त्योहार होला कहले का मतलब यह होए कि यहाँ रोज रोज नया त्योहार मनावल जला यहाँ जुटल आप सब के प्रणाम है पेम ने कहा सावन में बाबा के भक्तों को दिव्य भव्य और नव्य काशी का अनुभव मिलेगा दुनिया भर के परिट को और श्रद्धालों को काशी में दिव्य अनुबव हो और आनन बिले ये हम सब का कमिट्मेंट है पीम का ये दोरा 2024 का शंखनाद माना जा रहा है क्योंकि भगवान भोलेनाद के आशरवाद से बड़ा और क्या हो सकता है योपी वदानसभा चुनावों में भी पीम ने काशी से भगवान का अशरवाद लिया था पीम ने काशी के लिए जो कहा उसका अर्थ ही अलग है पीम ने कहा मैं आज चुनाव के बाद पहली बार आपके बीज आया हूँ काशी हमेशा से ही जिवन और निरंतर प्रवाहमन रही है काशी ने पूरे देश को एक तस्वीर दिखाई है जिसमें विरासत भी है और विकास भी है काशी की आत्मा अविनाशी है लेकिन काया में निरंतर नवीनता के लिए हम जी जान से जुटे है PM जो काशी को संबोधित कर रहे थे तो उनों ने विपक्ष की बात नहीं की बात की तो विकास की महला सशक्ति करण और युवाओं के रोजगार की PM ने कहा कि काशी के नागरिकों ने पूरे देश का संदेश दिया है कि शॉर्टकट से देश का भला नहीं हो सकता हाँ कुछ नेताओं का हो सकता है हमारे लिए विकास का अर्थ सिर्फ चमक धमक नहीं है विकास का अर्थ दलित गरीब वंचित पिछडे आदिवासी माताओं और बहनों का सशक्ती करण है पेम ने कहा आज जिस स्टेडियम में हम सबा कर रहे हैं वो विश्व स्टर्य सुवधाओं से लेस होगी छे दशक पुराने स्टेडियम में 21 सदी की सुवधाएं होंगी गंगा के निर्मलता और स्वचता के लिए हमारा जो संकल्प है उसके लिए हमें लगातार प्रयास करते रहना है काशिवासियों के विश्वास और बाबा विश्वनात के आशुरवाद से हमारे हर संकल्प सिध होने ही वाले हैं अपनी इस बात से पियम ने इशारो इशारों में 2024 के लिए जमीन कयार करने का संदेश दे दिया है पेम मोदी ने बता दिया कि 2024 में भी वो काशी को ही अपना रंड बनाएंगे बाबा विश्वनात की पावन धर्ती से ही वो 2024 के संग्राम का आगास करेंगे इस रिपोर्ट में मेरे साथ एता ही तमाम खबरों के लिए जिड़े रही कैपिटल टीवी के साथ मसकार